हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के वीडियो में हम भारतीय इतिहास के 35 महत्वपूर्ण प्रश्नों पर बात करेंगे। और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करिएगा। अगर आप चैनल पर हमारे नए हैं तो ऐसे ही और सारे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहला है, कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण किसने किया था? कोणार्क जो है उड़ीसा में, उस सूर्य मंदिर का निर्माण नरसिंह देव ने किया था। बी विकल्प से हो जाएगा, नरसिंह देव राजा था, उसने किया था। निम्नलिखित में से किसने स्वशासन यानी होम रूल आंदोलन शुरू किया? होम रूल आंदोलन इनमें से किसने किया था? बाल गंगाधर तिलक भी थे और इस विकल्प में एनी बेसेंट है। बी विकल्प सही हो जाएगा, दूसरे का बी हो जाएगा। पानीपत के युद्ध में, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने किसको हराया था? पानीपत का जो प्रथम युद्ध था तो उसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। बी विकल्प सही हो जाएगा। चौथा है, किस वर्ष महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा प्रारंभ की थी? महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को दांडी यात्रा प्रारंभ की थी और 6 अप्रैल को ये समाप्त हुई थी, तो 1930 हो जाएगा, डी विकल्प सही हो जाएगा। अमोघ वर्ष प्रथम किस वंश का शासक था? अमोघ वर्ष प्रथम जो था ये राष्ट्रकूट वंश का शासक था। सी विकल्प सही हो जाएगा। छठा है, मोहम्मद गौरी ने किस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हराया था? मोहम्मद गौरी ने किस युद्ध में हराया था? तराइन के द्वितीय युद्ध में। प्रथम युद्ध में मोहम्मद गौरी खुद हारा था और तराइन के द्वितीय युद्ध में उसने पृथ्वीराज चौहान को हराया था, तो बी विकल्प सही हो जाएगा। ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था ये। अलाउद्दीन ने देवगिरी पर विजय किस वर्ष प्राप्त की थी? अलाउद्दीन खिलजी जो था उसने देवगिरी पर बारह सौ छियानवे ईस्वी में विजय प्राप्त की थी। सी विकल्प सही हो जाएगा। आठवां, अकबर ने पंद्रह सौ उनहत्तर में कालिंजर पर विजय प्राप्त की थी। कालिंजर का किला था, उस समय वहाँ का शासक कौन था? कालिंजर जो है वहाँ का शासक जब उसने प्राप्त की थी ये विजय, तो रामचंद्र था। सी विकल्प सही हो जाएगा। नौवां, जहांगीर ने किस कलाकार को नासिर उल उस की उपाधि दी? नासिर उल उस की उपाधि किसे दी थी? तो ये उस्ताद मस्तू, मस, मंसूर था। उस्ताद मंसूर था, ये चित्रकार था। अगला है, राज तरंगिणी नामक ग्रहण का ग्रंथ का अनुवाद फारसी में किसने किया? राज तरंगिणी जो है ये कल्हण की रचना है और इसका फारसी में जो अनुवाद किया था वो मौलाना शहरी ने किया था। मौलाना शहरी ने। सी विकल्प सही हो जाएगा। ग्यारहवां है, मत्स्य पुराण के अनुसार निम्नलिखित में से कौन हर्यक वंश का शासक नहीं है? हर्यक वंश का शासक इनमें से कौन नहीं है? तो ये काकवर्ण नहीं है, काकवर्ण। डी विकल्प से हो जाएगा।
क्रांतिकारी संगठन हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापक, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापक जो थे सचिंद्र नाथ सान्याल, सचिंद्र नाथ सान्याल, विकल्प बी सही हो जाएगा। तेरह है, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति रजिया के शासन काल में अमीर शिकार के रूप में हुई थी? अमीर शिकार के रूप में बलबन की हुई थी, बलबन में। सी विकल्प सही हो जाएगा। कैप्टन हॉकिंस भारत में किसके दरबार में आया था? किस राजा के दरबार में आया था कैप्टन हॉकिंस? और ये बहुत ही प्रसिद्ध क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, ये जहांगीर के दरबार में आया था। विश्व में सर्वप्रथम विधि संहिता बनाने वाला राजा था। कौन से राजा ने विधि संहिता बनाई थी? इन चारों में ये राजा था हम्मुराबी, ये विकल्प सही हो जाएगा। गुलाबों की लड़ाई हुई थी, गुलाबों की लड़ाई किस देश में हुई थी? देश का नाम बताना है, तो इसमें ये इंग्लैंड में हुई थी, इंग्लैंड में। गुलाबों की लड़ाई जो है वो इंग्लैंड में हुई थी। अगला है सत्रहवां, भारत की प्राचीनतम सभ्यता के लिए सिंधु सभ्यता का नाम सर्वप्रथम किसने दिया? जो सिंधु सभ्यता नाम है ये किसने दिया था? ये मार्शल, जॉन मार्शल थे, उन्होंने दिया था। बी विकल्प सही हो जाएगा। हर्षवर्धन पुत्र था, हर्षवर्धन जो था वो किसका पुत्र था? तो ये प्रभाकर वर्धन का पुत्र था। डी विकल्प सही हो जाएगा, प्रभाकर वर्धन। किस वृक्ष के नीचे महावीर को ज्ञान प्राप्त हुआ था? महावीर स्वामी जो थे, जैन धर्म के जो प्रवर्तक थे, उनके लिए साल के वृक्ष के नीचे प्राप्त हुआ था और भगवान बुद्ध को पीपल के वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था। अगला, लौह एवं रक्त नीति का प्रतिपादन किसने किया था? लौह एवं रक्त नीति का प्रतिपादन बलबन ने किया था। सी विकल्प सही हो जाएगा। साकेत सांकेतिक मुद्रा व्यवस्था किसने लागू की? सांकेतिक मुद्रा व्यवस्था जो है, इसके लिए सांकेतिक मुद्रा व्यवस्था के लिए मोहम्मद तुगलक का नाम बहुत ही फेमस है, तो डी विकल्प सही हो जाएगा। अगला हो जाएगा बाईसवां अकबरनामा के कितने खंड हैं? अकबरनामा जो है ये ग्रंथ है और इसके कितने भाग हैं? तो इसके तीन खंड हैं, ये विकल्प सही हो जाएगा। लखनऊ स्थित बड़ा इमामबाड़ा का मुख्य स्थापत्यकार कौन था? इमामबाड़ा जो है लखनऊ में, उसका मुख्य जो स्थापत्यकार था किफ़ायत उल्ला, ये विकल्प सही हो जाएगा। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने का चार्टर किसने दिया था? तो ये दिया था महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने। बी विकल्प सही हो जाएगा। अगला है पच्चीस, बंगाल विभाजन किस वर्ष समाप्त हुआ? बंगाल विभाजन जो था वो किस वर्ष समाप्त हुआ? ये 1905 में हुआ था बंगाल विभाजन। और उसके बाद इसी के विरोध में 1907 में स्वदेशी आंदोलन हुआ।
स्वदेशी आंदोलन के बाद ये 1911 में इसको वापस ले लिया गया, तो बी विकल्प सही हो जाएगा 1911। अगला है, पूना के चापेकर बंधुओं ने किस अंग्रेज की हत्या की थी? किस अंग्रेज की हत्या की थी? पूना के जो चापेकर बंधु थे उन्होंने किस अंग्रेज की हत्या की थी? तो ये अंग्रेज था कर्नल रैंड, डी विकल्प सही हो जाएगा। सत्ताईस है, चौरी चौरा कांड के समय भारत के वायसराय कौन थे? जब चौरी चौरा कांड हुआ उसमें भारत के वायसराय थे Lord Reading, Lord Reading, C विकल्प सही हो जाएगा। अगला अट्ठाईस है, जलियांवाला बाग किस नगर में हुआ था? ये पंजाब के अमृतसर में हुआ था, तो बी विकल्प सही हो जाएगा। सिंधु सभ्यता का प्रसिद्ध नगर लोथल ये कहाँ पे स्थित है? लोथल जो है ये गुजरात में स्थित है, तो ये डी विकल्प सही हो जाएगा, गुजरात। लोथल कहाँ है? गुजरात में स्थित है। तीस है, निम्नलिखित में से कौन सा नाम भगवान महावीर के बचपन का नाम था? बचपन का नाम उनका वर्धमान था। सिद्धार्थ जो था ये गौतम बुद्ध का बचपन का नाम था, वर्धमान महावीर स्वामी का था। अगला, एलोरा की गुफाएं स्थित हैं। एलोरा की गुफाएं कहाँ हैं? महाराष्ट्र में स्थित हैं। इकतीस का हो जाएगा सी, महाराष्ट्र में। अगला है, चारों वर्णों का प्रथम बार उल्लेख किस पद में किया गया? जो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार वर्ण व्यवस्था जो बताई गई है, तो इसका सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है, ये विकल्प सही हो जाएगा। खजुराहो के मंदिरों का निर्माण किस राजवंशों के शासन द्वारा, शासकों द्वारा कराया गया? खजुराहो जो है वो चंदेल वंश द्वारा निर्मित थी, तो सी विकल्प सही हो जाएगा। अगला, समुद्रगुप्त के प्रयाग स्तंभ लेख का लेखक कौन था? प्रयाग स्तंभ लेख का लेखक कौन था? तो प्रयाग स्तंभ है उसके लेख का लेखक जो था हरिषेण था, हरिषेण, इसका दरबारी कवि था समुद्रगुप्त का। अगला है, प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान वसुमित्र, बौद्ध विद्वान थे जो वसुमित्र, वो किसके समकालीन थे? तो ये कनिष्क के समकालीन थे, सी विकल्प सही हो जाएगा। और अगला लास्ट है, किसने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता या फादर ऑफ नेशन से संबोधित किया था सर्वप्रथम? तो ये थे सुभाष चंद्र बोस।